हेलो गाइस, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं NIFTY 50 के बारे में और कुछ दो चार स्टॉक्स उठाएंगे, जैसे कि हमारा DEEPAK NITRITE हो गया, या का हमारा CDSL हो गया, या फिर हमारा TITAN शेयर हो गया, या फिर TCS हो गया, DMart हो गया। इनके बारे में छोटी-छोटी बातें बताऊंगा कि कहां पर इसका प्राइस एक्शन काम कर रहा है, कहां पर आप इसको बाय करिए, बिकॉज मार्केट की जो भी कंडीशन चल रही है वो बहुत ज़्यादा नेगेटिव हो गई है, तो आपको आंख बंद करके बाय नहीं करना है, आपको लेवल्स डिफाइन करने पड़ेंगे, देन उसके बाद आप किसी भी स्टॉक में एंट्री लीजिए। सबसे पहले हम NIFTY 50 की बात कर लेते हैं। वैसे तो मैंने कल भी वीडियो बनाया था, लेकिन आज सैटरडे है तो सोचा थोड़ा और प्रिसाइजली आप लोगों को थोड़ा सा समझा देता हूं कि मार्केट को सपोर्ट कहां मिलने की उम्मीद है। देखिए, पहले हम बात कर रहे थे 18,000 के लेवल को, जो कि बुरी तरीके से तोड़ दिया है एंड इतना एक्सपेक्टेड नहीं था, वो मैंने कल भी आप लोगों को बताया था। एंड जो ये गैप फॉर्मेशन हुआ है ना कल और परसों के बीच में, जो आप देख सकते हैं, ये गैप अब कहीं ना कहीं रेजिस्टेंस बनेगा आगे जाके। इस बात का आप लोगों को ध्यान रखना है कि हो सकता है कि ये आगे जाके रेजिस्टेंस बन जाए जब मार्केट और नीचे की तरफ आए और वापस जब ऊपर जाएगा तो थोड़ा सा इसको डिफिकल्टी होगी 18,000 के लेवल को क्रॉस करने के लिए। तो देखिए, पहले तो आप एक ये ट्रेंड लाइन जो ड्रॉ की हुई है, ये हमारी पुरानी ट्रेंड लाइन चलती हुई आ रही है। इसके हिसाब से जो लेवल्स निकल के आते हैं वो कहीं ना कहीं आते हैं लगभग लगभग 17,500 के नीचे, ठीक है। दूसरा, हमने जो र-, अपना सपोर्ट जोन बनाया था वो था लगभग लगभग स-, अगर हम प्राइस एक्शन की बात करते हैं कि पिछली बार मार्केट ने सपोर्ट कहाँ लिया था तो उसकी बात करते हैं, तो वो जो लेवल्स थे वो थे लगभग ये वाले लेवल। एक सेकंड रुकिए, अभी आपको पता चल जाएगा। वो लेवल्स थे कहीं ना कहीं ये, ये जो ब्लैक ब्लैक लाइन आ रही है ये, एंड ये जो लेवल बनता है, लेट्स सी, थोड़ा सा इसको हम करेक्ट करते हैं। देखिए, थोड़ा सा मेरी ड्राइंग पे मत जाइएगा, तो कहीं ना कहीं ये आ रहा है लेवल निकल के। थोड़ा सा और इसको ठीक सा कर देते हैं बिकॉज स्ट्रेट लाइन है ना, मैं अगर कंप्यूटर में बनाऊं, लैपटॉप बनाऊं तो ज़्यादा बेटर तरीके से बनेगी, जो कि कहीं ना कहीं आप देख सकते हैं मार्केट हो सकता है ऐसे आके बाउंस बैक कर जाए, या सेकंड सिनेरियो हमारा कि इसको तोड़ता हुआ नीचे की तरफ चला जाए। अगर तोड़ता हुआ नीचे की तरफ जाता है तो हमारे लिए नेक्स्ट सपोर्ट ये वाला लेवल्स बन जाएगा, जो कि 17,000 के नीचे की तरफ जाएगा। लेकिन अगर हम बात करते हैं सपोर्ट की, तो पहला सपोर्ट हमारा बन रहा है 17,500 के आसपास, दूसरा हमारा लॉजिक के हिसाब से जो सपोर्ट बनता है वो बनता है 17,000। हम इससे नीचे अभी जाने का ट्राई बिल्कुल भी नहीं करेंगे कि मार्केट इसके नीचे जाएगा या नहीं जाएगा। और हम एक और चीज़, अ, ट्राई कर लेते हैं देखने की कि उसके हिसाब से कहाँ पर हमारा लेवल्स आ रहा है। पहले तो ये स्क्रीनशॉट को मैं हटाऊं, सो थोड़ा सा आप वेट करिए।
ये हमारा डेली चार्ट है, इसको हम पहले कन्वर्ट कर लेते हैं वीकली चार्ट में। तो वीक के हिसाब से भी मार्केट का जो सिनेरियो है वो है ये। अभी हम जाएंगे फिबोनाची रिट्रेसमेंट चेक करेंगे इसके नीचे वाले लेवल से, जो इसका ये जो लेवल है ना, अभी वेट करिए बताता हूँ मैं कि इसके हिसाब से कहाँ पर आ रहा है कि भैया कि ये लेवल्स हैं। हाथ से करने में ना थोड़ा डिफ़िकल्टी होती है। ये हमारा था ऑल टाइम हाई, एक मिनट इसको डिलीट करते हैं, वापस से लेते हैं। अगर आप इसके हिसाब से भी जाएंगे ना तो भी कहीं ना कहीं वही लेवल्स आ रहे हैं जो, अरे यार क्या हो गया इसको, वेट करिएगा थोड़ा सा मुझे संभालने दो। ओके, ये चीज़ ना लैपटॉप में बहुत अच्छे तरीके से हो जाती है, टैबलेट में उतने बेहतर तरीके से ये हो नहीं पाती। ओके सो लेट्स सी कहाँ पर जा रहा है हमारा सपोर्ट और रेजिस्टेंस। तो ये हमने मिला दिए हैं ऊपर के और नीचे के लेवल्स। एंड यहाँ पे जो हमें देखने को मिल रहा है वो दिख रहा है, देखिए, आ, इसको हम थोड़ा सा बड़ा कर लें, बड़े में ज़्यादा अच्छे से दिख जाएगा। तो आप देख सकते हैं कि जो लेवल्स हैं वो लेवल्स हमें क्या दिख रहे हैं, आप खुद ही बताइए कि क्या आपको लेवल्स दिख रहा है कि नेक्स्ट सपोर्ट कहाँ पर मार्केट को मिलने वाला है, आप खुद ही बता सकते हैं। जो कि हमें दिख रहा है सत्रह हज़ार फोर सिक्सटी एट का। थोड़ा सा और इसको एक्यूरेट करूँगा, ये लास्ट वाले जहाँ से मैंने स्टार्ट किया है तो जो लेवल्स हैं वो है सत्रह हज़ार पाँच सौ के। तो भैया ये चीज़ तो आपको समझ आ गई कि सत्रह हज़ार पाँच सौ पे हमें सपोर्ट मिलने की पूरी पूरी उम्मीद है। लेट्स सी मंडे को क्या होता है क्या नहीं होता है। तो ये तो चीज़ हमें क्लियर हो गई। अब हम नेक्स्ट आ जाते हैं स्टॉक्स के ऊपर। देखिए मैं आप लोगों को उतना ही सिंपल तरीके से समझाता हूँ जितना सिंपल तरीके से आपको समझ आ पाए, जो नए बंदे हैं उनको समझ आ पाए कि भाई क्या चल रहा है मार्केट में, क्या नहीं चल रहा है। अभी हम दूसरे स्टॉक्स ले लेते हैं जिसके बारे में बात करना है। DEEPAK NITRITE एक्चुअली काफ़ी गिरा था उस दिन, तो DEEPAK NITRITE का चार्ट देखते हैं कि DEEPAK NITRITE क्या बता रहा है। खुल जाओ बाबा। सो DEEPAK NITRITE, आ, आप लोग भी अपनी तरफ से कोई भी स्टॉक हो तो बताइए, उस पर हम थोड़ा सा डिस्कशन करेंगे, उसके लेवल्स के बारे में जानेंगे कि भैया कहाँ पे क्या हो सकता है। तो DEEPAK NITRITE की बात कर लें जल्दी से कि क्या बोल रहा है चार्ट, बिकॉज बहुत ज़्यादा निगेटिवनेस आ गई है इस चार्ट के अंदर भी, और अभी तो फ़िलहाल कोई रिकमेंडेशन नहीं है आप लोगों को कि इसमें आप लोग बाइंग करिए, बिल्कुल भी अभी बाइंग की कोई ज़रूरत ही नहीं है।
किसी भी स्टॉक के अंदर, बिकॉज जो जिस तरीके से मार्केट गिर रहा है ना, जब तक संभलेगा नहीं तब तक आप नया कोई बाइंग इनिशिएट मत करिए। देखिए DEEPAK NITRITE छः परसेंट से ऊपर डाउन था एंड इसके जो नेक्स्ट लेवल आए हैं वो लेवल आते हैं हमारे अठारह सौ के नीचे। अभी लगभग अस्सी पॉइंट और इसको नीचे जाने दो, देन उसके बाद आप इसमें अपनी एंट्री कर सकते हैं, तब एक अच्छा लेवल बनेगा जब ये वापस से ऊपर जाएगा। तो लेवल्स आपको बता दिए एटीन एटीन हंड्रेड के आसपास इसको जाने दो, एटीन ट्वेंटी एटीन थर्टी जब आ जाए तब इसमें आप अपनी बाइंग के बारे में थोड़ा-थोड़ा करके सोचना, एक बार में पूरी बाइंग आपको नहीं करनी है, इस बात का भी आप ध्यान ज़रूर दीजिएगा, ठीक है। नेक्स्ट स्टॉक बात कर लेते हैं। नेक्स्ट स्टॉक कौन सा बताऊं मैं आप लोगों को? ओके ओके ओके, डी मार्ट मैंने ऑलरेडी आप लोगों को बता चुका है कि डी मार्ट में क्या करना है। देखिए TCS शेयर को थोड़ा सा देखते हैं, ठीक है। TCS में लास्ट दिन कुछ ज़्यादा गिरावट देखने को नहीं मिली थी, जो कि बहुत अच्छा लगा मुझे देख के कि भाई ये होते हैं अच्छे स्टॉक जो मतलब मार्केट के बावजूद, देखिए मैंने जो इसके जोन बनाया था, ऊपर का जो लेवल्स था आप देख सकते हैं, वहाँ से इसने बैक रिट्रेसमेंट लिया था, जो कि लेवल था लगभग लगभग पैंतीस सौ का। और ये हमने पहले ही डिसाइड कर लिया था कि ये इसके लिए इशू क्रिएट करेगा, बिकॉज वहाँ पर पहले सपोर्ट था, तो अब वो रेजिस्टेंस की तरह काम कर रहा है। वापस से अगर आपको बाइंग करनी है तो आपके लिए जो लेवल्स रहने वाले हैं वो तीन हज़ार के लेवल से, अगर आता है ये दो सौ पॉइंट और गिरता है इस लेवल से तो बहुत ही बढ़िया बात हो जाएगी, तो आप इसमें बाइंग करिए। फिलहाल अभी इसमें मुझे कुछ लग नहीं रहा है कि इसमें आपको बाइंग करनी चाहिए या फिर नहीं करनी चाहिए। नेक्स्ट स्टॉक की बात कर लेते हैं, BAJAJ FINANCE, सबका फेवरेट कहीं ना कहीं ये स्टॉक बना हुआ है और ऊपर के लेवल से भी अच्छा खासा ये गिर चुका है। इसके बारे में भी हमने डिस्कशन किया था, प्रॉपर एक फुल वीडियो बना रखा है, आप देख सकते हैं। ये अभी कहीं ना कहीं हो सकता है सपोर्ट ले ले। देखिए ये जो लाइन्स है इनको थोड़ा सा ध्यान से आप लोग देख लो। ये एक चैनल था जिसमें ये ट्रेड किया था और मैंने आप लोगों को वो बताया था, और ये कहीं ना कहीं उसके आसपास ही वापस से पहुंच रहा है। और सपोर्ट की बात करें, देखिए नेक्स्ट इसका जो सपोर्ट की बात करें, हाँ 6000 के लेवल के आसपास जब ये आएगा देन इसमें आप अपनी नेक्स्ट बाइंग करिए। तब तक इसको आपको सिर्फ देखना है और वेट करना है क्या ये बाउंस बैक कर रहा है, क्या सपोर्ट ले रहा है। ये सारी चीज़ें बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाती हैं। भैया देखो लॉन्ग टर्म में तो कर रहे हो, लेकिन ये लॉन्ग टर्म कितना लॉन्ग टर्म रहने वाला है वो आप लोग को डिसाइड करना है। क्या आप लोगों ने सात हज़ार पे बाइंग की है, क्या आप लोगों ने सात हज़ार पाँच सौ बाइंग की है, या क्या आप लोगों ने साढ़े छः और छः के आसपास आप बाइंग करेंगे। मेरे हिसाब से अब आपको छः के अराउंड ही इसमें अपनी फर्स्ट बाइंग करनी चाहिए, जो कि लगभग लगभग थर्टी परसेंट ही होनी चाहिए। मैं नहीं बोल रहा हूँ अभी ज़्यादा खरीदिए, बिकॉज जो कोविड का सिचुएशन उस हिसाब से थोड़ा इश्यूज क्रिएट हो सकते हैं। तो मैं चाहता हूँ आप लोग थोड़ा थोड़ा करके बाइंग करिए, ज़्यादा बाइंग के चक्कर में मत पड़िए। LAXMI ORGANICS की बात करके करते हैं, ये भी काफ़ी ज़्यादा लोगों की डिमांड में रहता है LAXMI ORGANIC। Okay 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 okay, so आप लोग देख सकते हैं, इस पे भी हमने पहले काफ़ी बातें की हैं। एंड कहाँ पर है ये स्टॉक, आप लोग ये देखिए, इसको हम थोड़ा सा बड़ा कर देते हैं।
सो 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 गाइज ये अपने वापस से बाइंग जोन पे आ चुका है, जो इसका बड़ा बाइंग जोन था बाबा। यहाँ से देखिए इसने पहले भी बाउंस बैक किया था 296 के लेवल से और ये 320 तक गया था, बट अभी ये आपको मिल रहा है 278 के आसपास। मेरे पास ये स्टॉक है एंड मेरे पास ये 300 के प्राइस में स्टॉक है, बट अभी क्या मैं इसमें बाइंग करूंगा? नहीं। अब मेरा जो नेक्स्ट बाइंग होगा वो मैं तीन सौ तीस, दो सौ तीस रुपये के आसपास करने वाला हूं या 250 से नीचे, तब तक इसमें मेरी बाइंग नहीं है। तो इसी हिसाब से बाइंग करनी होती है। अगर आपने ऑलरेडी 300 पे बाइंग किया है तो इट्स ओके, मार्केट की कंडीशन ख़राब है इसलिए ये इतना ज़्यादा गिर रहा है। बट अगर हम देखें कि हमें कहाँ तक फ़ायदा हो सकता है तो भैया अपना पहला लेवल आप लोगों को पता होना चाहिए कि 400 के आसपास का लेवल है जहाँ आपको फर्स्ट एग्जिट मिल सकती है या आप कर सकते हैं, या दूसरा 450 के ऊपर। ये आपके लेवल्स होने चाहिए। अगर नेक्स्ट छः महीने में आता है, नेक्स्ट एक ईयर में आता है तो भी आपको अच्छा खासा फ़ायदा इसमें हो जाएगा। नेक्स्ट स्टॉक हम लेते हैं ASIAN PAINTS। ये हमारे बहुत शानदार स्टॉक्स हैं जो आपको आने वाले टाइम में बहुत अच्छा फ़ायदा बना के देंगे। ये बात आप मेरी लिख के रख लीजिए। देखिए इसके भी लेवल्स हमारे ऑलरेडी ड्रॉ हैं, ऐसा नहीं है कुछ मैं नया बता रहा हूँ आप लोगों को, ये चीज़ें मैंने पहले भी आप लोगों को बताई हैं। तो भैया देख सकते हैं ये कहीं ना कहीं 3000 के लेवल के आसपास आएगा। अगर आपने ऑलरेडी 3000 पे बाइंग किया है पहले तो आपको कोई बाइंग करने की ज़रूरत नहीं है। अगर आपने बाइंग नहीं किया है, फर्स्ट टाइम बाइंग कर रहे हैं, तो आप लोगों के लिए ये लेवल्स हो जाएगा। जब ये 3000 के नीचे आएगा तब आप इसमें बाइंग की सोचेंगे, जो कि लगभग अट्ठाईस सौ, तीन हज़ार से अट्ठाईस सौ एक रेंज है जहां आप चाहें कहीं भी बाइंग करिए। जो नेक्स्ट रेंज आएगी वो आएगी पच्चीस सौ छब्बीस सौ के बीच में। तो यहाँ तक अगर 2600 आता है ये स्टॉक तो आप दबा के बाइंग कर सकते हैं। दबा के मतलब समझिए कि आपको अच्छी वाली बाइंग करनी है उस टाइम पे, सोचना नहीं है कि और नीचे जाएगा, ठीक है, नीचे तो वो और भी जा सकता है, लेकिन आपको ये पता होना चाहिए कि भाई स्टॉक कितना बढ़िया है, बिकॉज उसके बाद अगर ये नीचे गया तो बहुत फिर उसके बाद थोड़ा सा टेंशन क्रिएट हो जाएगा स्टॉक में भी। नेक्स्ट जो इसका जोन है वो लगभग लगभग 2600 के बाद 2300, हर दो तो दो सौ तीन सौ रुपये में इसका लेवल्स आएंगे जहां आप इसमें एड ऑन कर सकते हैं नीचे की तरफ। अब नेक्स्ट स्टॉक मैं आप लोग को जो बताने वाला हूं उसका नाम है TITAN शेयर। TITAN के बारे में बात कर ले। देखिए कल मैंने वीडियोस बनाई थी, इसमें मैंने बात किया था टाटा पावर, टाटा मोटर्स के बारे में और TITAN के बारे में बात किया था। अगर आपको फुल डिटेल में जानना है तो उधर जाके देखिए, बट छोटा सा एक बता देता हूँ आपको। देखिए अभी इसमें बाइंग की कोई ज़रूरत ही नहीं है, अभी इसमें बाइंग आपको नहीं करनी है बिकॉज कुछ है ही नहीं यार, अभी पहुंचा ही नहीं है। हमें बाइंग करना है ये चौबीस सौ तेईस सौ के आसपास, वहाँ जब जाएगा तब इसके बारे में सोचा जाएगा, तब तक नहीं सोचेंगे बाबा। कोई टेंशन वाली बात लेने की ज़रूरत है ही नहीं आपको कि आपको बाइंग करनी है, नहीं करनी है, कहाँ करनी है। No, it's.